कॉंग्रेस पर्टी एक के बाद एक परदेश में जूट की दुकान सजाने में जूटी हुई है हिमाचल परदेश में और जूट का एक बहुत बड़ा बवंडर पैदा किया जूटी गरंटियां दे करके सरकार बनाई और वो ही जूटी गरंटिया यहां से उठाई और करनाटक में जाकर रख दी और जो हालत हिमाचल की गरंटियों की हुई उससे भी ज़्यादा बुरी हालत करनाटक की गरंटियों की हुई है और इतनी हालत खराब होने के बाद अब उस दुकान को उठा करके हर्याना में सजा दिया गया हिमाचल परदेश में गारंटियों के कारण हिमाचल परदेश का बिड़ा गर्प कर दिया हिमाचल परदेश के अंदर इन गारंटियों के चलते विकास कारे बंद हो गया इन गारंटियों के चलते लोगों की तंखा, लोगों के डिये, लोगों के मेडिकल बिल देने बंद हो गए परन्तु वो जो गारंटियों का यहां से उठाया हुआ टोकरा है वो अब हर्याना में सजा दिया गया हिमाचल परदेश में 300 यूनिट बिजली फ्री देने की बात करते-करते बिजली के दामों में इजाफा कर दिया 125 यूनिट जो फ्री मिल रही थी वो फ्री देना बंद कर दिया हर तरह से रेट बढ़ा दिये बिजली की सप्लाई बंद हो गई अब हर्याना में बोल रहे हैं 300 यूनिट बिजली फ्री देंगे हिमाचल परदेश में 28 लाख बहनों को 1500 पर देने का वाइदा किया गरंटी की वोट लिए पारलेमेंट में फिर वोट लिए जूट की दुकान यहां से उठाई अब खर्याना में सजादी 2000 रुपे की गरंटी कर दी यह गरंटी के जूटी गरंटी के अधार पर पूरें देश के अंदर एक ऐसा महल पैदा करने जा रहे हैं कि कॉंग्रेस पार्टी स्लिए है कि कॉंग्रेस पार्टी को न देश , चिंता है न प्रदेश पर leant है परदेश जाए भाड में बोट मिलना चीये कंग्रेस पार्टी को सरकार बननी चीये कंग्रेस पार्टी की और इनको पताए एक बार बन जाएंगी दुबारा तो बनेगी नहीं इसलिए भारतिय जैनता पार्टी जो काम के नाम पर वोट मानती है और कॉंग्रेश पार्टी जूटी गरंटियां दिखाकर एक बार फिर हर्याना के अंदर लूट का मसौधा तयार कर रही है हर्याना को भी सजग होना है और हिमाचल को विश्टा जग होना है ये जरूदी